हालो रादे रादे जैमात अदी मैं यूट्यूब फैमिली कैसे हैं आप सबाई होप आप से लोग ठीक हूँगे बढ़िया हूँगे मज़े में होँगे मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और बहुत जादा खुश भी हूँ क्यों खुश हूँ क्योंकि अभी कुश दिन पहले मैंने आप लोगों के साथ अपने लिविंग रूम का मेक ओवर वीडियो शेयर किया था और उसमें मैंने आप लोगों को एक साड़ी दिखाई थी अपनी हैवी जिससे मैं कुशिन कवर बनवाने वाली थी अपने सोफे के लिए और फाइनली जो है वो कुशिन कवर बनकर आ गए हैं और यतने जादा सुन्दर लग रहे हैं मैं क्या ही बताओं आप लोगों को मेरी दो खुशी का ठिकाना ही नहीं है मैंने जितना सोचा था ना उससे भी जादा ये सुन्दर बनके तयार हुए हैं और काफी सारा बच भी गया है तो अभी जिन भाईया से मैंने बनवाए हैं उनको देजी थोड़ा सा मेजरमेंट दे रहे हैं क्योंकि मैं सोच रहे हैं जो फैबरिक बच गया है उससे मैं ये सोफे की जो टेबल है उसके लिए रनर भी बनवा लूँ और ये देखो कितने सुन्दर बनके तैयार होगे अगर यह online purchase करो ना इस time तो बहुत जदा महंगे मिल रहे हैं यह जो है कुशिन कवर है Amazon पे मैंने देखे थे 1000 रुपए 1100 रुपए 1500 इस range में मिल रहे हैं तो मुझे बहुत अच्छा लग रहे है कि मैंने इतना सुस्ते वे यह सारा काम करवा लिया तो मुझे दें पाल रहे है ज़ा है बीडार छश्मा दे दा कर दकाम्रा आचरा रहे है इस हम्हार बत्राइमा पाल पाल यह सारा एक्त सारी है एक्याने इस routए audio एक्यान शने टेमा मिश्मा बेदम्वाश्मा बैना करूशा है खुशी खुशी में मैं आप लोगों को बताना ही भूल गई कि ये कौन से डे का व्लॉग है वैसे तो काफी सारे सब्सक्राइबर मेरी एक ग्रीन वाली साड़ी देखकर समझ गए होंगे कि ये नवरात्री के फोर्थ डे का ही व्लॉग है तो काफी लेट मैंने व्लॉग स्टार्ट किया था उस दिन क्योंकि वो भीया कुशन लेकर आये ना तो उसी टाइम मेरा ये हुआ कि ये चीज़ ने मुझे सबसे पहले आप लोगों को दिखानी है तो मैंने तुरंत जो है हम लोग आ गए थे हमारे घर के पास ही जो है न्यू शॉप की ओपनिंग हुई है जिसका नाम है बद्दे स्पेशल मतलब इस शॉप पे जो है आप लोगों को बद्दे डेकॉरेशन के सारे आइटम्स बहुत ही बढ़िया मिल जाएंगे और हमारे घर के बिलकुल पास ही ह तो अब जब भी मुझे भी अपने घर में डेकॉरेशन करनी होगी न तो यही से ले लोगी तो यह देजी के फ्रेंड है और उन्होंने ये न्यू शॉप की ओपनिंग करी थी तो वहाँ पर हम लोग आ गए थे देजी बोले चलो थोड़ा सा चलते हैं भार तो सांच की आर अगर आपको करवानी हो और मतलब इस तरह के घर में अगर हम चोटे बोटे फंक्शन करते हैं महंदी के फंक्शन में भी आजकल डेकॉरेशन होती है तो वह सब भी डेकॉरेशन भी जो यह लोग करेंगे तो इस तरह से इन्होंने स्टार्ट करी और काफी अच्छा तो नाश्ता वहां पे तो बुलबुल ने किया नहीं था तो उन भाईया ने जो है ना इसको प्लेट दे दी थी गुलाब जामुर भूजिया तो बस आते ही बहट गई अपना खाने पीना करने के लिए वैसे मैंने इसके लिए रोटी बनाई थी पर इसने फिर रोटी नही देजी को बहुत सारे काम होता है तो पूजा की जो आदी तयारी होती है ना नवरातरी पूजा की वो हम रात को ही कर देते हैं जैसे कि प्रशाद उठाना पूजा के जो सारे बरतन है वो साफ करके चोड़ देना और मतलब जो पूजा का रूम है वो सारा क्लीन कर देना इस चलिए ये मॉर्निंग के काम तो मेरे साथ साथ चली रहे हैं पर कुछ इंटरस्टिंग है जो मुझे आप लोग के साथ शेयर करना है हाँ जी मैंने जो है अपना वाटसप नंबर दे रखा है और उस पर जो है आप लोग मुझसे बात कर सकते हो आठ से नौ के बीच और वो वैसे मेरे हस्बेंड के नंबर है जिससे मैं जो है अपना जो मैंने साथियों का काम शुरू किया है वो काम उसे नंबर से होता है और उस पर आप मुझसे बात भी कर सकते हो तो इसी बातचीत के जो सिलसिला मैंने शुरू किया है इसी सिलसिले में जो है मेरे पास कल पर सो कॉल आया पाकिस्तान से यहां जी वैसे इंडिया से कॉल आते रहते हैं बिहार से जम्मू कश्मीर से महराष्टरा से मतलब मुझे बहुत अच्छा लगता है कि देश के कोने कोने से जो है और सब्सक्राइबर्स जुड़े हुए हैं मुझे और मुझे बात करना चाते हैं और उन्हें मुझे बात करके इतना अच्छा लगता है पर कल पर सो जब पाकिस्तान से कॉल आया न मतलब सरहदपार से जब कॉल आया अच्छा लगा उनसे बात करके और उस ए आदे घंटे में जो है आदा भी नहीं एक घंटा हो गया होगा आदे घंटे में हमने काफी सारी चीज़े शेयर कर ली थी और काफी अच्छा मतलब उनकी सोच मुझे लगी और हाँ बातों बातों में जो है उन्होंने ये कहा कि और असा और बताईए तो मैं सच बताऊ ना मेरे व्लोग पर दो चार लोग तो ऐसे हैं जिनका जब तक वो मेरे व्लोग पर ना आये नेगेटिव कमेंट ना करेना तो उनका दिन ही खतम नहीं होता है मतलब उनको मज़ा आता है वह चीज़ करने में कि वो आएंगे कुछ कुछ गलत बोलेंगे मतलब इतना गंदा बोल जाते हैं इतना गंदा बोल जाते हैं कि मैं क्या ही बताऊं हाला कि मैं जो उन कमेंट को रखती नहीं हुए डिलीट कर देती हूँ अभी कुछी दिन पहले कमेंट आया था गाव की गवार और अनपड कहीं की अंद विश्वास खहला रही है और पतानी कौन सी सदी में जी रही है सुझा सुझा उठकर आ जाती है जाडू लेके और तो कुछ काम है नहीं इसके पास ये वह बलाना डिमकाना पतानी कितनी बाते उन्होंने बोली है तो जी नेगिटिव जो लोग होते वो सबकी लाइफ में होते हैं बाहर के लोगी आपको टीज करेंगे या टॉंट मारेंगे घर के भी रिष्टेदार भी होते हैं घर के जो मेंबर्स होते हैं वो भी एक दूसरे में इस तरह से नेगिटिव बाते बोल जाते हैं तो उनको उनसे डील हमें किस तरीके से करनी चाहिए चलो आज इसका मैं करना शुरू कर दो ठीक है अगर आपने इनको अगर आपने इनको जवाब दोगे न तो इनको आण करुए और गलत और और उनको ऐसे लगेगा इसको तो कोई फर εκी नहीं पड़ रहे हैं ये तो कुछ बोली नहीं जिए तो फिर वापने आपई चुप हो जाएंगे ठीक है तरीका यही है कि उनको उनके हाल पे छोड़ दो उनको इस तरह से अपनी जिन्दगी से निकाल दो कि जिस तरह से चाय में मक्ही गिर जाती है तो हम पूरी चाय फैंक देते ना बस उसी तरह से उनको फैंक दो अपनी जिन्दगी से जितना आप इनको जवाब दोगे इनको मारे हाथ में होता है ना कि उनके हाथ में होता है कि वो हमें परिशान कर पाएं अगर हम परिशान होंगे ही नहीं अगर हम उनको इग्नोर करना शुरू कर देंगे तो फिर वो खुद बखुद परिशान होकर आप से दूर चले जाएंगे और सबसे इंपोर्टेंट बाद जो मजबूती से पकड़ कर रखो उनसे इतना आप जुडाव रखो कि मैं सच बताऊ ना कोई नेगटिव पिपल आपका ना कोई नेगटिव जो आपके बारे में बोलते ना वो आपका कुछ भी नहीं बिगाड पाएंगे अगर आप जो है अपने भगवान पर पूरा भरोसा रखते हो यह जो है मैंने खुद अपनी जिन्दगी में जो है ना यह चीज और बहुत बार मैंने यह अपनी आँखों के सामने यह चीज देखिए मैंने बहुत बार देखा है कि लोग बड़ी बड़ी बाते बोल जाते हैं और फिर मेरे भगवान ने मुझे ये एसास करवाया है कि देख मैं हूँ ना तुझे चिंता करने की क्या जरुरत है मतलब मैं हूँ ना समालने के लिए तुझे तो बस नेगिटिव लोगों से डील करने का यही एक तरीका है कि उनको जवाब मत दो भगवान पे छोड़ दो उनको अवोईड करो और जो भी उनके साथ होना है जो करना है वो आप मत करो ठीक है आपको भगवान ने भपेजा है अच्छा रहने के लिए आप अपनी अच्छाई को खराब मत करो दूसरों की बुराईयों से ठीक है अगर कोई बुरा है तो वो बुरा है ठीक तो उसको रहने दो बुरा पर खुद उसके लिए वो बुरे मत बनो ठीक है तो ये चीज मैंने जो है और सीखिए और इसी तरह से जो है मैं नेगिटिव लोगों को और आज कल अपनी लाइफ में हैंडल करती हूँ और मैं बहुत ज़दा खुश रहती हूँ और कमेंट्स तो आने के बाद वो सुबह नहाकर नहीं गई थी तो मैंने उसको ऐलोविरा जेल लगा दिया है सर में क्योंकि उसके बाल थोड़े से अभी रुखे रुखे से बेजान से हो रहे है तो ऐलोविरा जेल जो है थोड़े से सुखी सुखी सी पत्तिया थी तो मैंने उसका जेल नह थी और अभी उसने फर्माईश की थी कि उसको मेगी खानी है तो मेगी बनाई और यह जो है चाय मुझे रिसीव हुई है एमेजॉन से यह मुझे गिफ्ट में मिली है कल मैंने चाय वाला वीडियो पोस्ट किया शोट वीडियो तो काफी सारे सब्सक्राइबर जो है कुछ तो जो फ्री में मिलता है वह मैं सब कुछ ले लेती हूँ तो यह मुझे फ्री में ही मिला है और ऐसा नहीं है कि मैं चाय पीती नहीं हूँ अभी मौसम काफी यहां पर हमारे पर ठंडा ठंडा हो गया है तो कभी कभी चाय पीने का मन करता है गर्मियो में तो मैं बिल्कुल भी और वैसे देखो चाई मैं नहीं पीती हूँ पर हमारे घर में जो अनिल रहता है उसे चाई का बड़ा शौक है वो बड़ा शौकीन है चाई का उसे पूरा ग्लास भर के चाई चाही होती है तो उसके लिए चाई बनती ही है मेरे घर में तो चाई पती यूज होई जाती है तो मैंने चाय पी ली और थोड़ा सा मिक्चर ले ली थी यह व्रत वाली तो बस यही दिन में ले ले लेते हैं क्योंकि व्रत चल रहे हैं और चाय का टेस्ट बड़ा अच्छा था मैं जो है इसको फाइफ स्टार दूंगी अगर आप लेना चाहते हो अगर आप चाय के निटली जो है ले सकते हो तो कलर तो बहुत जादा इसका डार्क नहीं आएगा नॉर्मल सा कलर आता है पर मतलब बहुत जादा स्ट्रॉंग नहीं रहती है यह पर टेस्ट बहुत अच्छा है इसका और उसके बाद मैंने टिफिन पैक कर दिया था अनिल का और पतिदेव का और अब कर लेते हैं थोड़े से सर्दियों की तैयारी कर लेते हैं यहां जी सर्दिया आने वाली है और सर्दियों में धनिया बोया जाता है तो यहां पर मैं धनिया बोरी हूँ अपने घर पर वैसे तो देखो मेरे घर में बहुत सारी जगह है मेरे इतना बड़ा घर है प तो मतलब गिनी नहीं पाओगे इतनी जादा तुलसी है तो भगवान जी की बहुत अच्छी कृपा है हम पे कि इतनी सारी तुलसी है मेरे घर में तो फिर तुलसी को खाड़ कर और मैंने सुचा धनिया तो बो नहीं सकते तो मैं जो है धनिया जो भी मेरे जो चीजें होती है वो मैं अपनी बालकनी में ही लगा लेती हूँ तो ये जो है एक टब है जो मेरी मम्मी ने ले की दिया था मुझे पुरानी साडियों में मेरी जो पुरानी साडियां होती है जो थोड़ी सी फटवट जाती है तो उनसे जो है मैं हमारे यहां पे तो नहीं मिलता पर मैं मम्म के पास भेज जती है और मम्मी जो है उनसे मुझे ये और टब वगर ले देते हैं तो ये पुरानी साड़ी में लिया हुआ एक टब है और इसमें मैंने मिट्टी डाल दी है और मेरे पास धनिया रखा था और उस धनिया को मैंने हाथ से जो न दो टुकडे कर लिये और उसके अगर घर का धनिया हो तो तुरंत काटा और हमने सबजी में डाल में डाल लिया बहुत अच्छी खुश्बू आ जाती है तो आज मैंने ये काम कर लिया बुलबुल को भी तयार कर दिया है और सारा काम निप्टाने के बाद जो है अभी सरदी आ गई है हाथों की हालत बहुत जादा खराब हो रही है तो थोड़ा सा अलोवरा जेल और थोड़ा सा नारियल तेल लगा कर अपनी हाथों का कर लिया है मैंने खयाल और इसे के साथ करूंगे इस वीडियो को यही पर एंड फिर मिलूंगे एक नए व्लॉग में तब तगले टाटा बाई बाई राधी राधी वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शियर, सुब्सकाइब करना बिल्कुल मत भूला